समाज में हम संगठित समूहों में रहते हैं, जहां विश्वास प्रणाली की मौजूद्गी बनी रहेगी. क्या ऐसा है, तो टक्रावों की मौजूद्गी जारी रहेगी? आप कहा रहें कि वे विश्वास करते रहेंगे? क्या आप यही कहा रहें? हाँ, विश्वास प्रणालियां जारी रहेंगी. क्या आप आगी के लिए भविश्यवानी कर रहे हैं? इसे भविश्यवानी होना जरूरी नहीं है. मेरे विचार से अगर आपकी बुद्धिमत्ता काम कर रही है, अगर आप उसे काम करने देते हैं, तो आपकी बुद्धिमत्ता किसी भी चीज़ में विश्वास करने में ना काबिल है. क्या ऐसा नहीं है? हाँ या नहीं? हाँ? आपकी बुद्धिमत्ता जानना चाहती है. ये किसी चीज़ पर विश्वास करने को तैयार नहीं है. लेकिन आप अपनी बुद्धिमत्ता को त्याग दे रहे हैं क्योंकि आपका डर इतना प्रबल है कि विश्वास करने में आपको आराम दे महसूस होता है लेकिन अगर आप अपनी बुद्धिमत्ता को आपको आगे ले जाने देते हैं तो आपकी बुद्धिमत्ता किसी चीज में विश्वास नहीं करती, वो हर चीज जानना चाहती है, है ना? हाँ, कि आपकी बुद्धिमत्ता की यही प्रकृती है? तो अगर आप अपनी बुद्धिमत्ता को काम करने देते हैं, तब आप देखेंगे कि आपके सारे विश्वास बस बिखर जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि आप जानते नहीं है, है ना? लेकिन इसे स्विकार करने में आपको बहुत दबाव लेना होता है, लेकिन असल में आपको पता है कि आप नहीं जानते हैं, है ना? क्या आप जानते हैं, हाँ, फिर समस्या क्या है, आपको किसी के आगे स्विकार नहीं करना है, क्या आप कम से कम अपने आप से स्विकार नहीं कर सकते, क्या मैं नहीं जानता, अगर आप नहीं जानते, तो क्या आप ये देखते हैं, क्या आपको अपनी बुद्धिमत्ता इस् यह ऐसा ही है, जब आप नहीं जानते, तो हर चीज़ चमकदार बन जाती है. वो बस खोज रहा है. आपकी बुद्धि मत्ता पूरी तीवर हो जाती है, और खोजती है. जब आप मान लेते हैं मैं जानता हूँ तो हर चीज धीमी पढ़ जाती है और आप अपने मुर्खता पूर्ण जीवन को जारी रखते है अगर आप अपनी बुद्धी का अस्तिमाल करें तो क्या ये ठीक है? क्या आप मुझे इस क्यानुमती देंगे? क्या ये आपके लिए ठीक है क्या आप अपनी बुद्धी का अस्तिमाल करें? या ये भगवान के खिलाफ है? ये ठीक है मैं आप से पूछ रहा हूँ क्या अगर आप अपना जीवन जीने के लिए अपनी बुद्धी का अस्तिमाल करते हैं तो ये आपको दी ही नहीं गई होती, है ना? तो अगर आप अपनी बुद्धी का इस्तेमाल करते हैं, तो आप देखेंगे कि आपकी बुद्धी किसी चीज़ पर विश्वास करने को तैयार नहीं है. ये सिर्फ आपके अंदर का डर है. आप कभी भी ये विश्वास मत कीजिए, कि ये भक्ती है. भक्ती नहीं, बस डर है जो आपको चीज़ों पर विश्वास करा रहा है, है ना? इसलिए आपने इसे भाय भक्ती बना दिया है. भाय और भक्ती साथ नहीं होते, अगर भक्ती आ जाती है, माफ कीजिगा, क्या आप जानते हैं भाय भक्ती क्या है? नहीं? भाय का मतलब है डर, भक्ती का मतलब निश्ठा. देखिए, अगर भक्ती आ जाती है, तो आप में डर नहीं होगा. अगर डर मौजूद है, तो उसका मतलब है कि भक्ती नहीं आई है. लेकिन आपने एक मिश्रण बना लिया है, आप दूनों को रखना चाहते हैं, भाय भक्ती, भाय भक्ती जैसा कुछ नहीं होता, बस भाय, सिर्फ डर, डर और भक्ती साथ-साथ नहीं हो सकते, क्रप्यास पर गौर कीजिए.